हेलो दोस्तों, तो स्वागत है एक बार फिर से आपका उत्तर पाठशाला में। और आज हम लेकर के आ गए हैं उत्तराखंड सामान्य ज्ञान का जो आपका बेसिक सिलेबस है, बेसिक कोर्स है, उसके ऊपर अपनी जो वीडियो है ये हम लेकर के आ गए हैं। चैप्टर वाइज हम देखेंगे हर एक चीज़ को। तकरीबन तकरीबन हमारे बीस अध्याय होंगे और इस पूरी प्रोसीजर के बारे में आपको वीडियो के एंड में मैं बताऊंगा। फिलहाल आज जो है हम उत्तराखंड के जीएस का पहला अपना जो चैप्टर है, पहला टॉपिक है, वो देखने वाले हैं। कंप्लीट एनालिसिस होगा इसमें। एमसीक्यू वाला पोर्शन जो है वो तो आपका परीक्षा वाणी का हमने डाला हुआ है, वो आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे, वो एमसीक्यूज़ हैं। आज हम चैप्टर वाइज पढ़ेंगे, यहाँ आपसे क्वेश्चन वगैरह नहीं पूछे जाएंगे। यहाँ हम सिंपल सा डिस्कशन करेंगे और कुछ क्वेश्चन जो मैं वीडियो के बीच में अगर आपसे पूछूं तो आप उसको कमेंट सेक्शन के अंदर आंसर दे दीजिए। थोड़ा सा एक्टिव अगर आप लोग रहेंगे तो अगली वीडियोस में जो है और ज़्यादा फिर मटेरियल्स जो है मैं डालूंगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग एक बार इस प्रोसीजर को समझ लेंगे कि हम करने क्या वाले हैं। तो सबसे पहले तो हम आपको टॉपिक्स वगैरह पढ़ाएंगे यहाँ पे, ठीक है। तो आपके जो टॉपिक हैं वो क्लियर कर दिए जाएंगे कि भैया देखिए ऐसा होता है, ये ये है। तो इसका मतलब इस टॉपिक में आपका पूरा उत्तराखंड का जीके कवर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद फिर मैं आपको कुछ करंट के इश्यूज़ उन्हीं टॉपिक से रिलेटेड बता दूंगा, तो ये आपका दूसरा पोर्शन इसके अंदर कवर हो जाएगा। तीसरा एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आज उसको आप देखेंगे भी, कुछ ट्रिक्स वगैरह हम ट्राई करेंगे जिससे कि चीज़ें हमें ज़्यादा जल्दी याद हों। क्योंकि अब UKSSSC की एक बड़ी ही अच्छी बात कही है कि ये डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है। बताइए भैया कि पाँचवें राज्यपाल कौन थे उत्तराखंड के और आपके चौथे मुख्यमंत्री कौन थे, है ना। तो सीधे सीधे फैक्चुअल क्वेश्चंस पूछता है, तो इसके बारे में देखेंगे। और इसके अलावा मैं आपको थोड़ा सा नेशनल इंटरनेशनल जो जीके होता है वो रिलेट करते हुए लेके चलूँगा उत्तराखंड के साथ, ठीक है। इतना आप लोगों के लिए यहाँ मिल जाएगा। इस टॉपिक को अगर आप रेगुलर इन वीडियोस को फॉलो करते हैं, नोट्स बनाते हैं, तो ये काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए रहेगा। बाकी आपको फिर बाकी चीज़ें वीडियो के अंदर देखने के लिए मिलेंगी और वीडियो के लास्ट में मैं आपको बाकी डिटेल्स दे दूंगा। तब तक चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा शासन प्रशासन जो है, ये अपना पहला टॉपिक मान के चलिए। ये फर्स्ट चैप्टर जो है आपका, उसके अंदर से हम इसको ले रहे हैं, ठीक है। चलिए इसके अंदर स्पेशली हम परीक्षा वाणी जो है बुक, वहाँ से जो है मटेरियल ले रहे हैं और बाकी जो है आपको अलग-अलग सोर्सेज से हम दे रहे हैं, तो बिल्कुल ऑथेंटिक सोर्स है, कोई दिक्कत नहीं है। तो छः अध्याय जो है हमारे संविधान के अंदर, छठा अध्याय, उसमें 152 से 237 अनुच्छेद आते हैं, आर्टिकल एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक का राज्य के प्रशासन, शासन प्रशासन से रिलेटेड ये है। तो इसी के अंदर क्या कुछ है ये हम आज की वीडियो में जानेंगे। चलिए सबसे पहले तो हम देखते हैं दोस्तों कार्यपालिका।
देखिए, अब कभी भी अगर आप देखें तो अपना कोई भी स्टेट चले, चाहे आप सेंटर केंद्र को देख लीजिए, ये कैसे चलते हैं, तो इसको चलाने की एक प्रोसेस होती है। एक विधायिका होती है, एक कार्यपालिका होती है, एक न्यायपालिका होती है, ठीक है। विधायिका क्या करती है, कानून बना देती है। मान लीजिए बिल आया संसद में, पार्लियामेंट में, विधानसभा में, विधान परिषदों में, वो पास हुआ, राष्ट्रपति ने उस पर सिग्नेचर किए और वो बिल एक्ट जो है वो बन गया और कानून बन गया। ये हो गई आपकी विधायिका। कार्यपालिका क्या होती है, जो इस तरीके के जो कानून बने हैं उनको लागू करवाती है, समझ रहे हैं। मतलब अगर आपने लॉ बनाया तो आप विधायिका हैं, अगर आपने लॉ को इनेक्ट करवाया, समझ रहे हैं, इनेक्ट करवाया तो आप कार्यपालिका हैं। और जो थर्ड आती है जुडिशरी, या जिसको हम न्यायपालिका कहते हैं, इसका काम होता है टू मैनेज द जस्टिस. और इन एक्टों के ऊपर जो कानून वगैरह बनाए गए हैं इनका अगर पालन ना हो तो इसका पालन कैसे करवाया जाए और दंड कैसे दिए जाएं, ये दो काम फिर आपके न्यायपालिका के पास आ जाते हैं, जुडिशरी के पास आते हैं। अब इसमें हम स्टेट भी देखेंगे, साथ में सेंटर भी देखेंगे थोड़ा बहुत, बाकी हमारा मेन फोकस उत्तराखंड रहेगा। चलिए, अच्छा, पहली बॉडी, अब मैं पहले आपको थोड़ा सा कार्यपालिका के बारे में बता दूं। किसी भी स्टेट की कार्यपालिका में कौन-कौन आते हैं, तो पहले तो आपके राज्यपाल आते हैं, गवर्नर जिसको हम कह देते हैं सामान्यतया, राज्यपाल आते हैं। मुख्यमंत्री और उनकी मंत्रिपरिषद आती है, अभी मैं मंत्रिपरिषद भी क्लियर करूंगा आपको। मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद आती है, ध्यान से सुनिएगा, राज्यपाल, मुख्यमंत्री और मंत्रिपरिषद, और इसके बाद आपका जो है, जो आपके महाधिवक्ता होते हैं उन्हें भी कार्यपालिका में गिना जाता है, ठीक है। सचिवालय वगैरह तो आते ही हैं, ठीक है, ये सामान्य चीज़ें हो गई, जो कर्मचारी हैं वो कार्यपालिका में ही आते हैं। जैसे आपको सेंटर में लेके चलूँ, केंद्र की बात करें तो भैया बताइए केंद्र में कौन-कौन कार्यपालिका में आते हैं, तो आप कहेंगे सर देखिए जो प्रेसिडेंट हैं हमारे, राष्ट्रपति हैं, वो बिल्कुल इसका हिस्सा है। मैंने कहा ठीक है जी। आप कहेंगे सर जो प्राइम मिनिस्टर होते हैं हमारे और उनके साथ में जो मंत्री परिषद होती है वो भी इसका हिस्सा है। हमने कहा बिल्कुल बहुत बढ़िया। फिर आपने कहा सर देखिए जैसे राज्यों में है महाधिवक्ता, वैसे ही अटॉर्नी जनरल जो हैं वो भी इसी के अंदर आएंगे। हमने कहा बिल्कुल वो भी आएंगे। यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान देंगे कि प्रेसिडेंट के अलावा जो वाइस प्रेसिडेंट है हमारे, उपराष्ट्रपति, वह भी किस में आते हैं, केंद्रीय कार्यपालिका का हिस्सा होते हैं। ये मैंने आपको चीज़ें समझा दी। अब हम स्टेट की बात करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देंगे। अब स्टेट के ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए अब आते हैं स्टेट के ऊपर, तो यहाँ पे काफ़ी कुछ आपको मिल जाएगा लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए अनुच्छेद एक सौ तिरपन, ये आपको याद रखना है। इसके हिसाब से क्या होता है कि हर राज्य के लिए, ठीक है, हर राज्य के लिए एक राज्याध्यक्ष की व्यवस्था की गई है। इसका मतलब क्या होगा, जो राज्यपाल है या गवर्नर है उसका जिक्र अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अंदर आता है। और अगर हम ये चीज़ कहें कि राज्य की जो कार्यपालिका शक्ति है वह किस में होती है, अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अनुसार राज्यपाल में होती है। तो फाइनली आप कहेंगे कि भैया राज्यपाल की जो कार्यपालिका की जो शक्ति है वो फाइनलाइज किसमें रहती है? राज्यपाल में रहती है। सारे काम जो हैं वो किसके हिसाब से होंगे? राज्यपाल के नाम से होंगे। जैसे कि अगर आप अनुच्छेद सतहत्तर को ध्यान से देखेंगे, आर्टिकल 77, इसमें आता है कि केंद्रीय कार्यपालिका के सभी कार्य राष्ट्रपति के नाम से किए जाएंगे। जो फाइनल बिल बनेंगे उन सब में राष्ट्रपति के जो है नाम से ही वो सारे बिल बनेंगे। तो इसी तरीके से जो राज्य है वहाँ की कार्यपालिका की शक्ति भी इसी में निहित होती है। ऐसे ही अगर आप देखें अनुच्छेद 111 में लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति हर बिल पे सिग्नेचर करेगा तभी किसी भी विधेयक पे सिग्नेचर करेगा तब वो बिल बन पाएगा ना। तो ऐसा ही राज्यपाल के साथ भी है कि कार्यपालिका की सारी शक्ति किसमें निहित है? आपके राज्य सरकार के अंदर जो राज्यपाल है उसमें निहित होती है। और ये जो है ये संवैधानिक प्रमुख भी होता है राज्य का, और कई सारी विवेकाधीन शक्तियाँ भी हैं। कई परिप्रेक्ष्य में आप देखेंगे कि राज्यपाल की शक्तियाँ राष्ट्रपति से अलग भी हैं, ठीक है। अप्रॉक्स आप कहिए कि राज्यपाल और राष्ट्रपति की काफ़ी सारी ड्यूटीज़ मिलती हुई हैं, लेकिन कई सारे में आप कहेंगे कि यार राज्यपाल को कभी अधिक शक्तियाँ हैं तो कभी राष्ट्रपति को अधिक शक्तियाँ हैं। अब ये कभी विशेषतया हम राज्यपाल का अध्ययन करेंगे तो और ज़्यादा इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसके अलावा देखिए राज्य के जितने भी विश्वविद्यालय हैं, ठीक है, जितनी भी यूनिवर्सिटी हैं, उनके कुलाधिपति कौन होते हैं? वो राज्यपाल होते हैं। यानी कि अगर आप सीधे सीधे कह दें कि भैया ये बताइए, अब आपने कई जगह सुना होगा ना कि वाइस चांसलर ये हैं, वाइस चांसलर वो हैं, तो चांसलर कौन है? तो राज्यों के जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके चांसलर कौन होंगे? आपके राज्यपाल होंगे। इसके अलावा राज्य के प्रथम नागरिक कौन होते हैं? The first citizen of state कौन होगा? वो भी आपके गवर्नर होंगे, राज्यपाल होंगे। अब आप ये कहेंगे कि सर राज्यपाल की नियुक्ति तो हो गई, तो बताइए ये जो राज्यपाल की नियुक्ति की गई ये कितने के काम के लिए होती है, कितने टाइम के लिए होती है, टेन्योर क्या होता है? तो आप कहेंगे सर पाँच वर्ष इसका टेन्योर होता है, पाँच साल के लिए ये टेन्योर है। और ये स्पेशली जो है, जो इनकी नियुक्ति होती है वो किसके इच्छा के ऊपर डिपेंड करती है? टोटली प्रेसिडेंट जो है उनके ऊपर निर्भर करती है कि प्रेसिडेंट जहाँ चाहें जिसे चाहें उसे नियुक्त करें और उसे रिमूव करें, ठीक है, उसे उसके पद से हटा लें। ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे भारत का नागरिक होना ये कंपलसेशन है, ठीक है। तो उन्हें क्या कर सकते हैं, पद से हटाया भी जा सकता है जब राष्ट्रपति चाहें। अब इस प्रोसीजर को आप थोड़ा सा एक इस वे में समझिएगा कि जब भी प्रेसिडेंट किसी को नियुक्त करता है, ध्यान से सुनिएगा, तो उसकी स्पेशल मेथड होती है। कई बार प्रेसिडेंट को हम सोचते हैं कि यही नियुक्ति करते हैं, तो ध्यान दीजिएगा कि आर्टिकल 75 कहता है कि प्राइम मिनिस्टर की नियुक्ति भी प्रेसिडेंट करेंगे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर तो आप देख रहे हैं कि मोदी जी हैं। अगर प्रेसिडेंट चाहें तो क्या वो मोदी जी के अलावा किसी और को बना सकते हैं कि आज प्रेसिडेंट का मन किया कि चलो मोदी जी को अपना प्राइम मिनिस्टर से हटा दिया जाए, किसी और को बना दिया जाए, किसी और नेता को बना दिया जाए, क्या ऐसा संभव है? तो ये संभव नहीं है।
ठीक है। ऐसे में जो बहुमत दल का नेता होता है उसे ही प्राइम मिनिस्टर नियुक्त किया जाता है। इसी तरीके से राज्यों के राज्यपाल हैं, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, जिनकी भी नियुक्ति प्रेसिडेंट करेंगे उसमें कहीं ना कहीं मंत्रिपरिषद या फिर किसी गठित बॉडी का, जैसे कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या फिर जो जज हैं उनकी नियुक्ति अगर प्रेसिडेंट को करनी हो तो एक कॉलेजियम बनाया जाता है जजों का, वो बताते हैं कि प्रेसिडेंट को कि आप इनकी नियुक्ति कीजिए, और प्रेसिडेंट को वो मानने के लिए बाध्य होना पड़ता है कि चलिए इन्हीं की नियुक्ति की जाएगी। इसी तरीके से अलग-अलग जगहों पे आप देखेंगे कि प्राइम मिनिस्टर या फिर मंत्री परिषद की राय जो है वह मानना प्रेसिडेंट के लिए कंपलसरी है। तो इसीलिए आप देखते होंगे कि कई राज्यों में, जैसे अभी लक्षद्वीप का भी आप बात करेंगे, लक्षद्वीप के अंदर वैसे राज्यपाल नहीं होते हैं, प्रशासक होते हैं लक्षद्वीप के अंदर, तो प्रशासक की नियुक्ति है। ये सारी के सारी आप देखेंगे कि इसमें कहीं ना कहीं आपको जो हमारी सेंट्रल है जो गवर्नमेंट, उस गवर्नमेंट का हाथ दिखाई देगा। तो आप कहेंगे कि प्रेसिडेंट फ्री कहाँ हुआ फिर, है ना। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर और मंत्री परिषद होती है उसका कहीं ना कहीं जो राय है वो मानना प्रेसिडेंट के लिए ज़रूरी होता है या अनिवार्य होता है, और उन्हीं की राय पर राष्ट्रपति उन्हें हटाते भी हैं। तो होगा ये कि राष्ट्रपति ही हटाएंगे और नियुक्त राष्ट्रपति ही करेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं उसके पीछे जो राय दी गई होगी वो मंत्रिपरिषद की राय होती होगी। चलिए अब एक बार थोड़ा सा आप इस ट्रिक के हिसाब से चलेंगे। मैंने आपको कहा था कि आज ही आपको ट्रिक्स वगैरह देखने के लिए मिल जाएंगी। सुरजीत सुदर्शन बनवारी, ग्रेट कुरैशी, के के रानी, ये आपको ट्रिक याद रखनी है कि ये उत्तराखंड के कौन हैं, राज्यपाल हैं, ठीक है। सुरजीत सुदर्शन बनवारी, ग्रेट कुरैशी, के के रानी, ये अभी तक की आपकी ट्रिक हो गई। सुरजीत सुदर्शन बनवारी, ग्रेट कुरैशी, के के रानी। अब चलिए कौन कौन है देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे थे सुरजीत सिंह बरनाला जी, फिर आए सुदर्शन अग्रवाल जी, फिर आए बनवारी लाल जोशी, बी एल जोशी आपको कई जगह मिल जाएगा, फिर आए मार्गरेट अल्वा, फिर अजीज कुरैशी, फिर के के पॉल, कृष्णकांत पॉल, उसके बाद बेबी रानी मौर्य जो अभी चल हैं, अभी आपकी प्रेजेंट में है। तो आप कहेंगे सुरजीत सुदर्शन बनवारी, ग्रेट कुरैशी, के के रानी, याद कर लेंगे सभी लोग। चलिए सुरजीत से सुरजीत सिंह बरनाला जी, सुदर्शन से सुदर्शन अग्रवाल, बनवारी से बनवारी लाल जोशी, ग्रेट से आपको मार्गरेट अल्वा याद रखना है, कुरैशी से आपको अजीज कुरैशी याद रखना है, के के से के के पॉल यानी कि कृष्णकांत पॉल, और रानी से बेबी रानी मौर्य, ठीक है। ट्रिक को देखिए, ट्रिक की तरह ही लीजिएगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा सेंटिमेंटल नहीं होना है, याद करना है और अपनी परीक्षाओं के लिए इस्तेमाल करना है। चलिए अच्छा, मंत्रिपरिषद की बात करते हैं। ये दूसरी बॉडी है, मैंने आपको कहा था कि दूसरी बॉडी भी होगी, मंत्रिपरिषद है, मुख्यमंत्री हैं, ये दूसरी बॉडी होगी, ये सब कार्यपालिका के अंदर ही आते हैं। मंत्रिपरिषद का जिक्र आता है अनुच्छेद 164 के अंतर्गत। तो अनुच्छेद 164 में क्या कहा गया है कि जो राज्यपाल हैं वह किसकी नियुक्ति करेंगे, सर्वप्रथम मुख्यमंत्री की नियुक्ति करेंगे। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझिएगा। आर्टिकल वन सिक्स फोर, अनुच्छेद एक सौ चौंसठ कहता है कि जो गवर्नर हैं वो अपॉइंट करेंगे चीफ मिनिस्टर को, ठीक है। तो ये मुख्यमंत्री कौन होगा, किसी को भी उठा के नियुक्त कर देंगे क्या? नहीं। तो ये बहुमत दल का नेता होता है। राज्य विधानसभा में, ध्यान ध्यान से सुनिएगा कि कई जगह विधान परिषदें भी हैं, तो विधान परिषद में नहीं, विधानसभा में ध्यान देना है। विधानसभा इलेक्शन में जो दल जीतता है, जो बहुमत दल होता है, उसके नेता को मुख्यमंत्री जो है नियुक्त किया जाता है, ठीक हो गया। और इन्हीं मुख्यमंत्री जी की सलाह पर ही जो गवर्नर हैं, हमारे राज्यपाल हैं, वो अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करते हैं। अब ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब आप कहेंगे क्या सर मंत्री किसी को भी नियुक्त किया जा सकता है? तो ऐसा भी नहीं है, मंत्री भी कोई भी नियुक्त नहीं होगा, मंत्री वही नियुक्त होगा जिसकी सलाह मुख्यमंत्री जी राज्यपाल को देंगे। जैसे प्राइम मिनिस्टर राष्ट्रपति जी को सलाह देते हैं कि आप इनको मंत्री बनाइए, उसी तरीके से मुख्यमंत्री जो है वो भी किसको सलाह देते हैं, राज्यपाल को, कि आप इन लोगों को मंत्री बनाइए। और कैसे मंत्रियों की नियुक्ति होती है ये मैंने पूरी कैबिनेट की उत्तराखंड की वीडियो आपको दे रखी है, वहाँ देखिएगा जरूर याद से, ठीक है। अब सुनिए, अब मान लीजिए कि राज मुख्यमंत्री जी ने सलाह दी, राष्ट्रपति जी ने उनको नियुक्त कर दिया। तो हाल ही में आपने देखा होगा उत्तराखंड के अंदर मंत्रियों ने शपथ ली थी। तो ये शपथ कौन सी होती है? ये शपथ वो होती है जो अनुसूची तीन के अंदर लिखी गई है, जिसको हम पद एवं गोपनीयता की शपथ कहते हैं। ये अनुसूची तीन के अंतर्गत जो शपथ है वो दी जाती है और इसके बाद ये राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत अपना पद ग्रहण करते हैं, यानी कि जब तक राज्यपाल महोदय चाहेंगे तब तक मंत्री रहेंगे। अब यहाँ पे भी आपके दिमाग में प्रश्न आना चाहिए कि क्या राज्यपाल अगर चाहें तो किसी को भी मंत्री पद से हटा सकते हैं? तो फिर मैं वही कहूँगा कि जब मुख्यमंत्री जो हैं वह राय देंगे राज्यपाल को तब हटाया जाएगा। अच्छा, ये कैसे होगा सर? तो ये ऐसे होगा कि मान लीजिए एक मंत्री हैं और वो मिनिस्टर जो है वो चीफ मिनिस्टर की बात नहीं मानते। ऐसा खासकर तब होता है जब गठबंधन से सरकार बनती है। अब मिनिस्टर जी ने कह दिया कि नहीं, हम चीफ मिनिस्टर की बात नहीं मानेंगे, और वो अपना पब्लिकली आ गए बाहर कि भैया नहीं, हमें ये चीफ मिनिस्टर जी का ये काम सही नहीं लग रहा है, ऐसा कुछ है। और अब चीफ मिनिस्टर जी चाहते हैं कि इनको मिनिस्ट्री से हटा दिया जाए, मंत्री पद से हटा दिया जाए, तो वो क्या करेंगे? तो वो राज्यपाल जी से अनुरोध करेंगे चीफ मिनिस्टर कि भैया आप इन मिनिस्टर को हटा दीजिए। और क्योंकि चीफ मिनिस्टर जी ने राज्यपाल से कहा है और राज्यपाल के प्रसाद पर्यंत ही जो मिनिस्टर हैं वो काम करते हैं, तो राज्यपाल उन्हें उनके पद से निकाल भी सकते हैं, ठीक है, निकाला जा सकता है। और दूसरी चीज़, ये अपना इस्तीफा भी इन्हें दे सकते हैं। अब दोनों चीज़ें हो गई। इसके अलावा राज्य मंत्रिपरिषद एक प्रशासनिक, विधायनी और वित्तीय कार्य, सभी कार्य मतलब इसके करने होते हैं। एक चीज़ ध्यान से देखिएगा कि जो ये मंत्रिपरिषद है ये कार्यपालिका में तो है, ये विधायिका में भी है, विधानसभा के अंदर भी तो यही काम करती है। तो ये एक तरीके की कड़ी होती है कार्यपालिका और विधायिका के बीच। और मंत्रिपरिषद ही राष्ट्र जो ऑब्वियस राज्य है वहाँ वास्तविक कार्यपालिका का कार्य इसी का होता है। मंत्रिपरिषद ही विधान विधानमंडल की पथ प्रकाशक भी है और शासक की धुरी भी है। अब देखिए थोड़ा सा मैं इसके बारे में आपको बता दूं, आप कहेंगे सर मंत्री वगैरह तो हमने सुने, लेकिन थोड़ा सा समझने में दिक्कत हो गई हमको कि ये मंत्री परिषद क्या है, मंत्रिमंडल क्या है, ठीक है। तो एक आपने सुना अभी मंत्री परिषद, ठीक है, तो एक चीज़ आपने जो सुनी वो सुनी मंत्री परिषद, लेकिन आपने कई बार सुना होगा ना कैबिनेट, इसको मंत्रिमंडल कहा जाता है कैबिनेट को, ये आपकी मंत्री परिषद नहीं है कैबिनेट। फिर आपने सुना होगा राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार, फिर आपने सुना होगा उपमंत्री भी होते हैं। आप कहेंगे सर ये क्या बॉडी अलग अलग बना दी है ना। अब सुनिए, मंत्री परिषद के अंदर कैबिनेट मिनिस्टर, उपमंत्री, इसके अलावा राज्य स्वतंत्र प्रभार के जो मंत्री हैं, ये तीनों मंत्री जब आएंगे तो इसे हम कहेंगे मंत्री परिषद, ठीक है, मिनिस्ट्रियल काउंसिल जिसे कहा जाता है, ये मंत्री परिषद है। मंत्री परिषद में कैबिनेट आ गई आपकी, राज्य की जो आप स्वतंत्र प्रभार के मंत्री हैं वो आ गए, और उप जो मंत्री हैं वो सभी किसके अंदर आ गए आपके मंत्री परिषद के अंदर। चलिए अब एक एक करके कैबिनेट समझिए। कैबिनेट में वो मंत्री होते हैं जो सबसे ऊपर होते हैं, कैबिनेट मीटिंग में जो मंत्री बैठते हैं, जो प्रमुख विभाग के मंत्री हैं, शिक्षा विभाग है आपका, ठीक है, पर्यटन विभाग है आपका, महिला और जो विभाग है आपका, ठीक है, जो महिला और बाल कल्याण विभाग के अंदर आता है, परिवार कल्याण मंत्रालय है, जो बड़े बड़े मंत्रालय होते हैं, हम कहते हैं कि ये तो कैबिनेट मंत्री हैं भैया, ये बड़े मंत्री हैं। फिर आएंगे राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार, ये वो मंत्री होते हैं जिनको या तो कोई विशिष्ट कैबिनेट जो कैबिनेट से छोटे जो विभाग हैं वो दिए जाते हैं, और इनको जब राज्य स्वतंत्र मंत्रियों को बुलाया जाएगा ये तभी कैबिनेट मंत्रिमंडल की बैठक में भाग लेंगे, अन्यथा नहीं लेंगे, ठीक है। अब आते हैं कुछ उपमंत्री। ये उपमंत्री जो हैं ये किसी राज्य स्वतंत्र जो प्रभार वाले मंत्री हैं उनके अंतर्गत उनके विभागों में काम करते हैं या कैबिनेट मंत्रियों के अंदर विभागों के अंदर काम करते हैं। इसी तरीके से अगर आप इस हायरार्की को देखेंगे तो आप कहेंगे सर सबसे ऊपर कैबिनेट, फिर राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार और उसके बाद उपमंत्री आते हैं, ठीक है। इनमें भी सबसे ऊपर आप देखेंगे तो चीफ मिनिस्टर जो है वो आते हैं, क्योंकि अभी आपने देखा ना चीफ मिनिस्टर के अंदर ही सबकी पावर सन्निहित है। चलिए होप सो इतना आपकी समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा सा देख लीजिए वही मुख्यमंत्री जी के बारे में। तो ये वास्तविक प्रधान होते हैं, कार्यपालिका के वास्तविक प्रधान कौन होते हैं? मुख्यमंत्री। ये मैंने आपको समझा दिया कैसे। तो ये राज्य शासन के कप्तान भी हैं, मंत्रिमंडल में विशिष्ट स्थिति भी है इनकी, और एक तरीके से प्रधानमंत्री का लघु रूप भी आप इन्हें कह सकते हैं। मैंने आपको भी समझा दिया कि कैसे इनको आप प्रधानमंत्री से रिलेट कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ ये भी है कि ये मंत्रियों को कभी भी जो है निकाल सकते हैं, तो इस वजह से भी ये सारे मंत्रिमंडल में प्रधान हो गए आपके, सबसे ऊपर जो है वो चीफ मिनिस्टर हो गए। चलिए अब बात करते हैं एक सचिवालय की, जो सचिवालय का नाम आपने काफ़ी सुना होगा।
यहाँ पे सचिवालय के अंदर मेन मंत्री या नेता नहीं होते। अब मान लीजिए आपने किसी नेता को, किसी मंत्री को चुना और वो मंत्री नियुक्त हो गए, आपने किसी विधानसभा के मंत्री को चुना, आपने विधानसभा सदस्य चुना और वो मंत्री बन गए, ठीक है। अब मान लीजिए वो जब मंत्री बन गए और उनको वित्त मंत्रालय दे दिया गया। ध्यान से समझिएगा इस कंसेप्ट को। आपने जिस विधायक को चुना, इलेक्ट किया डायरेक्ट इलेक्शन से, वो बन गए वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर। अब जब वो फाइनेंस मिनिस्टर बने तो उन्होंने कहा कि यार देखिए मुझे तो ज़्यादा इकोनॉमी की नॉलेज नहीं है, मतलब अब ज़रूरी थोड़ी है कि आप जिन्हें चुने उनको इकोनॉमिक्स बहुत अच्छे से आती हो या वो स्टेट की इकोनॉमी को बहुत बढ़िया से समझते हो। अब आपको पता है वित्त मंत्रालय के तो बहुत सारे काम हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट निकालना है, बजट निकालना है, एक तरीके से पुराने सालों का आय व्यय का ब्यौरा देखना है, तो ये कैसे किया जाएगा? तो इसके लिए एक सचिवालय होता है। यहाँ पे प्रशासन की जो गूढ़ताएँ हैं उनको जानने के लिए कुछ सचिव होते हैं। जैसे एक आपने सुना होगा मुख्य सचिव का, आपने बार बार नाम सुना होगा, मुख्य सचिव, मुख्य सचिव। हाल ही में मैंने कल मैं आपको वीडियो जो भेजी थी आज सुबह, उसमें भी ओम प्रकाश का नाम आपको देखने के लिए मिला था। तो ओम प्रकाश जी क्या हैं? मुख्य सचिव हैं। ये क्या होते हैं? ये प्रशासनिक निकाय के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी लोग होते हैं जो सहायता देते हैं और परामर्श देते हैं, और ऐसे ही इन्हीं से मिलकर के राज्य का एक सचिवालय बनता है। अच्छा, इस सचिवालय का प्रशासनिक अध्यक्ष कौन होगा? तो ये मुख्य सचिव होगा, ना कि कोई मंत्री। और फिर हर विभाग बनाया जाएगा और उनके सचिव फिर कौन होंगे? वो शासन सचिव होंगे। तो इस प्रकार से ये जो लोग होते हैं वो कौन होते हैं? आईएएस होते हैं या कोई वरिष्ठ और अनुभवी सदस्य होते हैं, यानी कि जिनको नॉलेज है उस चीज़ की वो होते हैं, ना कि कोई मंत्री होते हैं। अब देख लीजिए थोड़ा सा मुख्यमंत्रियों के बारे में, क्योंकि ये तो आपको याद करना ही है, बहुत ही पसंद है यूके ट्रिपल एस सी को ऐसे क्वेश्चन पूछना। चलिए एक बार शुरू से देख लीजिए। पहले हमारे रहे नित्यानंद स्वामी जी। जब अंतरिम गवर्नमेंट हमारी बैठाई गई तो उसमें नित्यानंद स्वामी जी हमारे मुख्यमंत्री बने। फिर भगत सिंह कोश्यारी जी आए, फिर एन डी तिवारी जी आए, फिर भुवन चंद्र खंडूड़ी जी बने। उसके बाद आप देखेंगे रमेश पोखरियाल निशंक जी बने, इनको याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर भुवन चंद्र खंडूड़ी जी दोबारा बनते हैं। उसके बाद फिर कांग्रेस आती है तो उसमें विजय बहुगुणा जी बनते हैं। फिर हरीश रावत जी बनते हैं। तीन बार हरीश रावत जी इसलिए भी बने क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे कि जो प्रेसिडेंट रूल है वो लग गया था, है ना। तो प्रेसिडेंट रूल यानी कि राष्ट्रपति शासन जो है ये लगा था, इसके बारे में फिर हम कभी बात करेंगे बिल्कुल। तो प्रेसिडेंट रूल लग गया था तो इस वजह से हरीश रावत जी। और ध्यान दीजिएगा कि कहीं पे आपको मिलने देखने के लिए मिलेगा कि सबसे छोटा जो प्रेसिडेंट रूल है वो उत्तराखंड में लगा था, तो उसको काट दीजिएगा, ऐसा बिल्कुल सही नहीं है, ठीक है। फिर आप देखेंगे हरीश रावत, फिर त्रिवेंद्र सिंह रावत, इसके आगे इसमें दिया नहीं है, इसके आगे फिर आपको पता ही है तीरथ सिंह रावत जी जो है वो आपके नहीं बने। अब त्रिवेंद्र सिंह रावत जी तक तो आपको याद ही है, वहाँ तक याद कराते हैं। तो नित्य भगत एन डी खंडूड़ी, शंख भुवन विजय हरि, ये आपको थोड़ा सा याद करना है, बाकी आप अपने हिसाब से ट्रिक बना सकते हैं बिल्कुल।
नित्य भगत एन डी खंडूड़ी, शंख भुवन विजय हरि। तो नित्यानंद स्वामी जी, भगत सिंह जी, एन डी तिवारी जी, फिर खंडूड़ी जी, फिर निशंक, फिर भुवन चंद्र खंडूड़ी जी, फिर आपके विजय बहुगुणा, फिर हरीश रावत, फिर कहेंगे आप त्रिवेंद्र सिंह रावत और तीरथ सिंह रावत। ये दो आपको याद हैं। तो नित्य भगत एन डी खंडूड़ी, शंख भुवन विजय हरि, इससे आप याद कर सकते हैं, ठीक है। और ध्यान दीजिएगा कि मैं पीडीएफ बिल्कुल भी नहीं भेजने वाला हूँ, तो आपको स्क्रीनशॉट लेने हो तो ले लीजिए या आप नोट्स बनाते हुए चलिए। यहाँ से आप याद करेंगे। अब इनको देख करके आप मुझे बता सकते हैं कि भैया सबसे ज़्यादा कार्यकाल जो है, सबसे लंबा कार्यकाल किसने निभाया, तो आप यहाँ पे देख लीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो है पढ़ेंगे तो समझ में भी आ रहा होगा, ठीक है। और बाकी ट्रिक्स वगैरह याद करते चलिए, क्योंकि यूके ट्रिपल एस सी को बहुत पसंद है। अब देखिए कुछ बड़े ही महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो आपको जानने ज़रूरी हैं और अलग से दिए भी गए हैं। तो सबसे पहले देखिए 1814 में गढ़वाल और 1815 में कुमाऊं पर अंग्रेज़ों का कब्जा हो गया। अब ये आपको इतिहास में भी देखने के लिए मिलेगा, ठीक है। अब देखिए अभी फ़िलहाल इतना याद रखिए कि 1814 गढ़वाल, 1815 कुमाऊं। अब अंग्रेज आ गए तो अंग्रेजों ने क्या किया, कुमाऊं जनपद एक डिस्ट्रिक्ट की तरह बना दिया और फिर एक ऐसा ही गढ़वाल नरेश के लिए भी एक क्षेत्र है, तो कुमाऊं का एक परगना बनाया और देहरादून को एक जिला बना दिया 1817 में। 1817 में जब देहरादून जिला बना तो उसको सहारनपुर में डाल दिया गया। तो अब अंग्रेज शासन में जब आरंभ हुआ तो उत्तराखंड के अंदर आपको दो जो है प्रशासनिक इकाइयाँ मिली। पहली जो इकाई थी वो आपकी टिहरी रियासत देखने के लिए मिली। ये एक तरीके का आप कहेंगे कि राजा रजवाड़े वाला काम हो गया। ये फिर आपको एक कुमाऊं जनपद देखने के लिए मिला, कुमाऊं डिस्ट्रिक्ट, जिसका एक परगना बनाया गया था। जो देहरादून का इलाका था उसको सहारनपुर में डाल दिया गया। अब समय बीता 1840 में जब ब्रिटिश गढ़वाल बना तो वहाँ मुख्यालय बनाया गया श्रीनगर से हटाकर पौड़ी। तो पौड़ी कब ले जाया गया, तो आप कहेंगे सर 1840 में ले जाया गया ब्रिटिश गढ़वाल का मुख्यालय। और अब वहाँ पर एक नया डिस्ट्रिक्ट बनाना पड़ा जिसका नाम पड़ा पौड़ी गढ़वाल। तो इस तरीके से 1840 में आप देखेंगे पौड़ी गढ़वाल अस्तित्व में आया। फिर क्या हुआ, उसके बाद 1854 के अंदर जो नैनीताल का इलाका पड़ता है उसको कुमाऊं मंडल का मुख्यालय बना दिया गया। यहाँ पे आप देखेंगे कुमाऊं जनपद बनाया गया था, इसी का मुख्यालय जो है मंडल का वो बना दिया गया नैनीताल को। और तकरीबन तकरीबन 1890 तक कुमाऊं जो कमिश्नरी कमिश्नरी है उसमें केवल कुमाऊं और पौड़ी गढ़वाल दो ही जिले रहे। तो टोटल आप कुमाऊं में देखेंगे कि कुमाऊं गढ़वाल करके दो मंडलों में ही चलता रहा। फिर होता है 1891 में अल्मोड़ा और नैनीताल दो जिले बट गए। अब ध्यान से सुनिए, अब 1891 में जब अल्मोड़ा और नैनीताल जो जिले बटे वो अपनी इंडिपेंडेंस तक एक जैसे रहे, यानी कि अल्मोड़ा और नैनीताल ये दो बने रहे, ठीक है। तो पहले आपका केवल कुमाऊं और गढ़वाल हुआ करता था, फिर कुमाऊं के दो हिस्से हो गए, एक अल्मोड़ा एक नैनीताल। अब ये अल्मोड़ा नैनीताल आपके 1947 तक इसी तरीके से चलते रहे।
अब जब स्वतंत्रता मिली तो कुमाऊं मंडल बनाया गया और एक रियासत बनी, टिहरी रियासत, जो पहले से एस्टेब्लिशमेंट में थी, या आप जो कह रहे हैं ये वाली। अब जो कुमाऊं बना, कुमाऊं मंडल बना, अब उसमें तीन जिले हो गए। अल्मोड़ा नैनीताल तो बनाया ही गया था। जो यहाँ पे आपने देखा पौड़ी गढ़वाल, जिसको अलग कर दिया गया था, ये पौड़ी गढ़वाल आपका फिर कुमाऊं मंडल के अंदर सम्मिलित हो गया। तो अब कुमाऊं मंडल में तीन जिले हो गए, पौड़ी, अल्मोड़ा, नैनीताल, और एक अलग से रियासत बन गई टिहरी की। अब स्वतंत्रता मिली एक अगस्त 1949 को टिहरी रियासत को कुमाऊं मंडल का चौथा जिला बना दिया गया। तो अब कुमाऊं मंडल के चार जिले हो गए, ठीक है। तीन आपने देखे, नैनीताल अल्मोड़ा तो आपके थे ही, पौड़ी गढ़वाल था। अब जो टिहरी रियासत थी वो भी कुमाऊं मंडल का चौथा जिला बन गई। इस तरीके से जो है अब जो देहरादून वाला इलाका जिसको पहले अलग कर दिया गया था, इसको छोड़ करके पूरा का पूरा जो इलाका है हमारा वो अब कुमाऊं मंडल में था। तो केवल मसूरी, चकराता, देहरादून का जो इलाका है जो सहारनपुर में चले गया था, इसको अलग कर दिया गया, ठीक है, इसको अलग कर दिया गया। बाकी तो सारा का सारा अब क्या है आपका कुमाऊं मंडल में आ गया। फिर धीरे धीरे जिले बनने शुरू हुए तो आपने देखा 1960 के अंदर टिहरी जनपद से उत्तरकाशी बना, पौड़ी जनपद से चमोली बना और अल्मोड़ा जनपद से पिथौरागढ़ बना। तो ये तीन अलग अलग तोड़ दिए। ध्यान से सुनिए, यहाँ से टिहरी से उत्तरकाशी को अलग कर लिया, पौड़ी से चमोली को अलग कर लिया, अल्मोड़ा से पिथौरागढ़ को अलग कर लिया। इससे पहले अल्मोड़ा और नैनीताल दो तोड़े भी गए थे, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। फिर आप देखेंगे कि 1969 तक देहरादून को छोड़ करके अब उत्तराखंड में सात जिले कुमाऊं मंडल में थे। टिहरी वाला था, पौड़ी वाला था, नैनीताल था, अल्मोड़ा था। फिर यहाँ देखिए उत्तरकाशी एक, चमोली, चमोली से जो आपका पौड़ी जनपद से निकला वो, और पिथौरागढ़, ये सारे के सारे आपके कुमाऊं के अंदर थे। केवल देहरादून जो है वो आपका गढ़वाल के अंदर, या एक तरीके से कहें तो अलग था, गढ़वाल तो नहीं, अलग था। उसके बाद 1969 में आपका गढ़वाल मंडल बना दिया गया। अब जैसे ही गढ़वाल मंडल बना तो ये जो सात यहाँ आप देख रहे हैं इनको इधर उधर किया गया, एक्सचेंज किया गया। तो आप देखिए जब स्टार्टिंग में 69 में गढ़वाल मंडल बना तो क्या हुआ, पौड़ी में मंडल मुख्यालय बनाया गया और टिहरी, पौड़ी, चमोली, उत्तरकाशी, ये चार जिले कहाँ चले गए आपके गढ़वाल में, और नैनीताल, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ कहाँ आ गए आपके कुमाऊं मंडल के अंदर आ गए। तो ये एक बहुत लंबी प्रोसेस चली इस तरीके से। पहले केवल और केवल आप देखेंगे कुमाऊं मंडल ही मेजर हुआ करता था। इतना शायद आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब देखिए 1975 में अब देहरादून को मेरठ मंडल से हटा करके गढ़वाल में सम्मिलित कर लिया गया। तो 1975 में जो देहरादून अभी तक बाहर चल रहा था उसको भी कहाँ डाल दिया गया, गढ़वाल मंडल में। तो इस तरीके से गढ़वाल मंडल में एक और जिला जुड़ गया। इसके बाद फिर आप देखेंगे 1988 में हरिद्वार बनाया गया। तो इस तरीके से 1988 में हरिद्वार जो है ये भी गढ़वाल में आ गया। ये पहले सहारनपुर वाला जो मंडल था उसी में शामिल था, वहाँ से इसको भी गढ़वाल में ला गए। इस तरीके से 1995 में उधम सिंह नगर, तो ये 26 दिसंबर उन्नीस सौ पचानवे को बना। फिर 15 सितंबर सतानवे को चंपावत बना और 18 सितंबर को रुद्रप्रयाग और बागेश्वर बन गया। तो ये आपके डिस्ट्रिक्ट डेट हो गई।
तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कैसे कुमाऊं और गढ़वाल में जिले रखे। अभी वर्तमान में दो मंडल हैं, कुमाऊं गढ़वाल, है ना, सात और छः। बीच में आपको गैरसैंण देखने के लिए मिला था, जिसको अभी फिनिश कर दिया गया है। चलिए अब देखते हैं इसके अलावा फिर मुख्य सचिव की बात चल रही थी, तो मुख्य सचिव का जो पद था वो सबसे ऊपर था प्रशासनिक के अंदर आपका मुख्य सचिव जो कि ओम प्रकाश जी हैं अभी, वो सबसे ऊपर थे। फिर उसके अलावा जो बाद में आते हैं उसके बाद अलग अलग विभाग आते हैं। अब देखिए एक सेंटर में सचिव होता है, केंद्र में सचिव होते हैं, आपने नाम सुना होगा मुख्य सचिव, कैबिनेट सचिव जिसको कहते हैं, वही जो ओहदा है वो राज्य में मुख्य सचिव का होता है, ठीक है। अब देखिए मुख्य सचिवों के बाद फिर निदेशालय या विभाग आते हैं। आप कहें, जैसे मैंने आपको बताया था ना वित्त विभाग, उसी तरीके से अलग अलग विभागों के अलग अलग सचिव भी होते हैं और ये सब आपके सचिवालयों में बैठते हैं। मतलब एक तरीके से मंत्रिपरिषद के कैबिनेट के जितने भी मिनिस्टर हैं उन सब के पास एक एक कार्यकारी विभाग होता है। और ये जो निदेशालय हैं, ये जो विभाग हैं, इनमें क्या होते हैं, कोई ना कोई अधिकारी होते हैं, ठीक है, इनमें कोई ना कोई अधिकारी होते हैं। जैसे एक शासन सचिव के अंतर्गत कई विभाग होंगे। अब मान लीजिए कोई गृह सचिव है, ठीक है, ये मुख्य सचिव की बात नहीं चल रही है, मुख्य सचिव के नीचे कोई गृह सचिव है, तो गृह सचिव के अंतर्गत कौन-कौन से विभाग आएंगे, तो आप देखेंगे पुलिस, जेल, आंतरिक सुरक्षा, ये सारे के सारे विभाग गृह सचिव के अंदर आते हैं। ये क्वेश्चन एक बार सीडीएस ने पूछा हुआ था कि आपदा प्रबंधन वाला जो डिपार्टमेंट है ये कहाँ आता है, ठीक है, ये होम मिनिस्ट्री के अंदर आता है, ये ध्यान दीजिएगा। इसी तरीके से विभागों की कार्यात्मक इकाइयाँ फिर बहुत नीचे तक फैली होती हैं, ठीक है, और सबसे नीचे अगर आप देखेंगे तो वहाँ आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या जिलाधिकारी देखने के लिए मिलेंगे। अब सुनिए, सामान्य और राजस्व प्रशासन के जो विभागाध्यक्ष हैं उसके बाद फिर मंडलायुक्त होते हैं, यानी कि दो मंडल हैं तो दो मंडलों के आयुक्त होंगे, कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल। वो क्या करेंगे, शांति व्यवस्था देखेंगे, राजस्व देखेंगे और अन्य कार्यों को देखेंगे। इसी तरीके से दो मंडल मैंने आपको बता दिए, गढ़वाल में सात जिले, कुमाऊं में छः जिले। फिर मंडलों के नीचे आप देखेंगे तो जिलाधिकारी होते हैं और कुल तेरह जिले हैं तो तेरह जिलाधिकारी होंगे, ठीक है। फिर इसके बाद उप जिलाधिकारी भी होते हैं, तहसील बनाई जाती हैं तो उप जिलाधिकारी नियुक्त किए जाते हैं। ये सौ तहसीलें नहीं हैं, एक सौ दस हैं, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो अब तहसीलों में तहसील के लिए उप जिलाधिकारी नियुक्त होंगे। तो स्टार्टिंग में अगर आप देखें तो फोर्टी नाइन, कुल फोर्टी नाइन उप तहसीलें थी, इनको उप जिला भी कहा जाता है, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब फिर नई तहसीलें बनती गई तो अभी कुल मिला के एक सौ दस तहसीलें आपको देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। अब अगर आप यहाँ देखें तो राजस्व और रेवेन्यू पुलिस की बात करेंगे थोड़ी सी। ये रेवेन्यू पुलिस उत्तराखंड में बड़ी ही खास होती है, पटवारी वगैरह का नाम आपने सुना होगा, इसी के अंदर आते हैं। थानों के अंदर ना आने वाले क्षेत्र पटवारी के अंदर आते हैं। तो जब आप देखेंगे कि उत्तराखंड जो है 1857 के अंदर जब विद्रोह हुआ तो यहाँ क्या है, जो अंग्रेज़ चाहते थे वो चाहते थे कि यहाँ उत्तराखंड में भी पुलिस व्यवस्था लागू की जाए। लेकिन उस समय कुमाऊं के जो कमिश्नर थे वो कौन थे, कुमाऊं कमिश्नर थे रैमजे। उन्होंने कहा कि देखिए कुमाऊं के जो लोग हैं, गढ़वाल के जो लोग हैं, यानी कि कुल मिला के उत्तराखंड के जो लोग हैं वो बहुत सीधे साधे हैं, इस तरीके की कानूनी कार्रवाइयों की आवश्यकता यहाँ नहीं है, तो यहाँ एक सामान्य सी व्यवस्था बनाई जाए। तो जो सामान्य सी व्यवस्था बनी उसे कहा गया राजस्व या रेवेन्यू पुलिस, राजस्व या फिर रेवेन्यू पुलिस, जिसके अंदर आपने पटवारी, तहसीलदार वगैरह का नाम सुना होगा।
अब इसमें ध्यान से सुनिएगा कि 1874 से उत्तराखंड के अंदर आपकी राजस्व पुलिस व्यवस्था लागू है और अभी भी ये इकसठ परसेंट जो एरिया है कुमाऊं उत्तराखंड का, वहाँ इकसठ परसेंट एरिया पे आपको राजस्व पुलिस या रेवेन्यू पुलिस देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो इसमें अलग-अलग जो पद हैं वो हैं, पटवारी है, कानूनगो है, नायब तहसीलदार है, फिर तहसीलदार है, फिर परगना अधिकारी हैं, जिलाधिकारी हैं, कमिश्नर हैं, ये सब के सब जो हैं ये राजस्व पुलिस के भी भाग हैं। इसमें से बहुत से लोग आपको, अ, नॉर्मली भी देखने के लिए मिलेंगे जो अन्य कार्य भी करते हैं और पुलिस के साथ भी हैं। तो ये आपके किसके अंदर काम करेंगे, राजस्व पुलिस के अंदर काम करेंगे। अब यहाँ जो राजस्व पुलिस है उसकी भी जिम्मेदारी वही है जो पुलिस की होती है। चाहे तो आप अपराधों की जांच ले लीजिए, मुकदमा दर्ज करना ले लीजिए, अपराधों को पकड़ना ले लीजिए, ये काम पटवारी के भी होते हैं। बशर्ते कि एक लंबे समय से ये मांग चल रही है कि अब जो है धीरे धीरे अपराध भी बढ़ने लगे हैं, अपराधों को रोकने की व्यवस्था भी इतनी अच्छी नहीं है, तो इस व्यवस्था को जो राजस्व या रेवेन्यू पुलिस की व्यवस्था है इसको ख़त्म किया जाए। लेकिन अभी भी इकसठ प्रतिशत हिस्सों पर ये लागू है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अब एक चीज़ और आपको याद रखनी है थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से। आप कहेंगे सर वर्तमान में तो इकसठ प्रतिशत पर ठीक है, तो अभी जब स्टार्टिंग हुई थी, जब ये परगने वगैरह लगाए गए थे 1874 के आसपास, तो किस आधार पे लगाए गए? तो सबसे पहले तो आपने खुद देखा कि कुमाऊं और गढ़वाल दो मंडल बने थे, ठीक है। तो कुमाऊं पोर्शन के अंदर अगर आप देखेंगे तो 19 परगने थे, ध्यान से सुनिएगा, 19 परगने और उनके अंदर 125 पट्टियाँ बनाई गई थी। 19 परगने 125 पट्टियाँ, पट्टियाँ दैट इज़ पटवारी क्षेत्र हो गए फिर, और परगना में परगना अधिकारी होते थे। तो अभी आपको मैंने अभी दिखाया ना कि कुमाऊं बहुत बड़ा इलाका था, तो इसीलिए 19 परगने और 125 पट्टियाँ। गढ़वाल छोटा इलाका था तो गढ़वाल में 11 परगने छियासी पट्टियाँ बनी, ये याद कर लीजिएगा। 19 परगने 125 पट्टियाँ ये आपकी कुमाऊं में, 11 परगने छियासी पट्टियाँ गढ़वाल के अंदर। बाकी जो इलाके छूट गए वहाँ फिर पुलिस व्यवस्था जो है वो अभी काम कर रही है, ठीक है। अब चलिए अब थोड़ा सा हम आगे देखते हैं। अब देखिए जैसे कि हमने बात की अपनी राजस्व के अंदर और सचिवों की बात की है ना, तो सचिव के अंदर क्या होते हैं, अब कुल मिलाकर के आपने ब्लॉक देखा होगा, पिचानबे ब्लॉक हैं, विकासखंड जिनको हम कहते हैं। यहाँ भी क्या होते हैं आपके वीडीओ, वीपीडीओ, बीडीओ, ये आपने बहुत देखे होंगे, ये सब अधिकारी ही हैं। अब एक और बड़ा पोर्शन था महाधिवक्ता, जिसके बारे में मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था कि देखिए महाधिवक्ता भी कार्यपालिका का हिस्सा है। तो ये महाधिवक्ता का जिक्र आता है अनुच्छेद 165 में। राज्य के लिए ध्यान दीजिएगा, राज्यों के लिए महाधिवक्ता का जो जिक्र है वो अनुच्छेद 165 में आता है। केंद्र की बात करेंगे तो यहाँ अटॉर्नी जनरल की बात की जाती है, ठीक है। केंद्र के लिए अगर आप बात करेंगे तो यहाँ अटॉर्नी जनरल की बात की जाती है, आर्टिकल 76 अनुच्छेद 76 के अंदर आपका कौन आता है, अटॉर्नी जनरल फॉर सेंटर। यहाँ नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं अटॉर्नी जनरल की, और महाधिवक्ता की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाएगी। अब ये कितने टेन्योर के लिए होगी, तो टेन्योर फिक्स नहीं होता है, टेन्योर फिक्स नहीं होता है, ये चीज़ आप ध्यान देंगे। यह जब तक राष्ट्र जो अपने राज्यपाल हैं वो चाहें तब तक वो पद पर बने रहेंगे।
अब देखिए, इसके लिए अब अगर किसी को बनना हो तो आप और मैं नहीं बन सकते। ये कौन बनेगा? पहले तो वो बनेगा जो इंडिया सिटीजनशिप जिसके पास इंडिया की हो, भारत का नागरिक हो। फिर दूसरी चीज़, उसके पास दस वर्ष से ज़्यादा समय की न्यायिक कार्य से जुड़ी हुई चीज़ें होनी चाहिए। दस वर्ष से अधिक मतलब टेन प्लस, दस से ज़्यादा सालों तक उन्होंने कोई न्यायिक कार्य किया हो, या तो फिर वो उन्होंने हाई कोर्ट के अंदर, ध्यान दीजिएगा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट नहीं आता है, हाई कोर्ट के अंदर अगर वो वकील रहे हों दस साल तक तो भी वो क्या बन सकते हैं, महाधिवक्ता बन सकते हैं। अच्छा, महाधिवक्ता क्या क्या कर सकते हैं? महाधिवक्ता विधि विषयों पर राज्यपाल को सलाह दे सकते हैं। राज्यपाल ने अगर उनको कोई कानून से संबंधित काम सौंपा है तो वो काम कर सकते हैं। वह सदनों की बैठक में भाग ले सकते हैं, अगर किसी भी सदन की बैठक भाग चल रही है तो वहाँ भाग ले सकते हैं, वो बोल सकते हैं, लेकिन मतदान नहीं कर सकते। इस चीज़ को आप ध्यान देंगे। जैसे आर्टिकल 88 के अंदर भी आता है कि जो अटॉर्नी जनरल वगैरह हैं, मंत्री हैं, वो किसी भी सदन में जाके बोल सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे एक चीज़ लिखी हुई है, सदनों की बैठकों में भाग ले सकते हैं। आप तो कहेंगे सर विधानसभा ही तो है, एक ही सदन तो चलता है। तो जिन राज्यों में विधान परिषद है वहाँ जो आपके महाधिवक्ता हैं इनको दोनों सदनों में बोलने का अधिकार प्राप्त है। ये दोनों सदनों में बोल सकते हैं, लेकिन वहाँ किसी बिल पे वोट नहीं दे सकते, ये आप याद रखेंगे। महाधिवक्ता को बोलने का अधिकार नहीं, बोलने का अधिकार है, वोट देने का अधिकार नहीं है। अच्छा, आप पूछिए अब पहले महाधिवक्ता कौन थे, तो हम कहेंगे सर मेहरबान सिंह नेगी जो थे वो पहले जो है आपके महाधिवक्ता थे। अब आप कहेंगे सर वर्तमान में कौन है? अब देखिए वर्तमान की मैं अभी का तो आपको बता दूं, अगर बाद में बदलेंगे आपको थोड़ा सा इसके बारे में ध्यान देना है, क्योंकि मार्च 2017 से अभी तक एस एन बाबुलकर, ध्यान से सुनिए, एस एन बाबुलकर, इनका नाम है सूर्य नारायण बाबुलकर, ये जो है अभी 2017 से उत्तराखंड के अंदर महाधिवक्ता हैं। होता ये है कि अगर मान लीजिए राज्य सरकार को कोई केस लड़ना हो तो ये एस एन बाबुलकर जी जो हैं या महाधिवक्ता जो हैं, ये उत्तराखंड राज्य क्षेत्र के अंदर आने वाली किसी भी कोर्ट के अंदर जो है लड़ सकते हैं, या अगर इन्हें उत्तराखंड राज्य की तरफ से कहीं किसी कोर्ट में जाना हो तो ये एज अ वकील, as a lawyer, chief lawyer जो हैं ये बनकर भी लड़ेंगे। राज्यपाल को सलाह देने का काम भी करेंगे। मंत्री पर, मंत्री परिषद या अगर बाय the way कभी सरकार को किसी कानूनी राय की आवश्यकता हो तो वो भी उन्हें देंगे। अगर मान लीजिए राष्ट्रपति जी ने इन्हें कोई विधिक कार्य सौंपा, कोई कानूनी कार्य सौंपा, तो वो भी इन्होंने करना होगा। अब कुछ चीज़ें इनके बारे में और होती हैं, जैसे मान लीजिए कि अगर सरकार ने इनसे किसी विषय में सलाह मांगी, इन्होंने दी, उससे रिलेटेड चीज़ें ये कोर्ट में नहीं लेके जा सकते कि सरकार ने ये गलत किया वगैरह वगैरह, ऐसी बहुत सारी चीज़ें इनके अंदर हैं। अब जो मैंने आपको चीज़ें बताई कि एक तो या तो ये दस साल तक हाई कोर्ट के अंदर क्या रहे हों, महाधिवक्ता रहे हों, वो लॉयर रहे हों, ठीक है, या फिर दस साल से ज़्यादा का इनको न्यायिक तरीके से या लॉ के अंदर काम करने का एक्सपीरियंस हो, ये ये दो चीज़ें इनके पास होनी चाहिए, और भारत के नागरिक होना कंपल्सेशन है, ठीक है। तो ये तो आपका जो है दोस्तों पूरा कार्यपालिका के बारे में हमने बात की, व्यवस्थापिका विधायिका के बारे में हम कल वीडियो में बात करेंगे। अब एक चीज़ ध्यान से सुनिए, चलिए इसके अंदर अब मैं आपको थोड़ा सा डिटेल बता दूं कि हम क्या-क्या करने वाले हैं। तो होप सो आज की वीडियो देखने के बाद काफ़ी कुछ आप समझ गए होंगे कि एक-एक अध्याय को हम कैसे देखेंगे, उत्तराखंड से रिलेट करेंगे, बिल्कुल ज़ीरो से शुरू करेंगे। आपको बिल्कुल नहीं आता ये सोच के हम आपको सब कुछ आता है तक कोशिश करेंगे कि लेके चलें। वीडियोस बिल्कुल फ्री होंगी तो बिल्कुल आप देख सकते हैं। इसके लिए आपको एक काम थोड़ा सा करना पड़ेगा कि आप चैनल को करेंगे सब्सक्राइब, फिर आप प्रेस करेंगे बेल आइकन को और उसके बाद आप वीडियो को क्या कर देंगे, शेयर करेंगे। कमेंट सेक्शन के अंदर आपको कुछ बहुत चीज़ों के बारे में बताना भी है कि वीडियो आपको कैसी लगी, ट्रिक्स आपको कैसी लग रही हैं। कोशिश कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइए, ठीक है। कमेंट ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, बताइए ट्रिक्स कैसी लगी, वीडियो कैसी लगी। तो जितना ज़्यादा आप रिस्पॉन्स करेंगे उतना ज़्यादा बेहतर है कि आपको वीडियो और जल्दी और बेहतर तरीके से मिलती रहेंगी। होप सो वीडियो पसंद आई होगी। अब ध्यान दीजिएगा कि मैंने इसमें टेक्स्ट फॉर्मेट जो है वो बुक फॉर्मेट रखा है, ठीक है। तो ये इसलिए है कि अगर आप जो है किसी बुक को नहीं खरीद सकते लॉकडाउन के कारण, तो आपको बुक की जो प्रिंटिंग है वो यहाँ मिल जाए, तो आपको अगर थ्योरेटिकली याद करना है तो वो भी आप इस बुक फॉर्मेट से कर सकें। बाकी ये जो एक्स्ट्रा डिटेल है ये अलग-अलग वेबसाइट्स हैं, तो बिल्कुल आप इस पर ऑथेंटिकली भरोसा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी आपको जो नोट्स बनाने हो यहाँ से बना लीजिएगा। तो बाकी कॉन्टैक्ट डिटेल मैं आपको देते रहता हूँ। तो ये आपका व्हाट्सएप का जो मेरा नंबर है, यहाँ आप मैसेज भेजिए कि सर इसमें कोई प्रॉब्लम है, इस इशू का समझ में नहीं आ रहा है, तो मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। इसके अलावा ट्विटर, इंस्टा, फेसबुक वगैरह में आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। पर्सनल मैसेज आप यहाँ कर दीजिएगा, मैं जब भी चेक करूँगा तो यहीं आपको रिस्पॉन्स करूँगा, ठीक है। कॉल वगैरह मत कीजिएगा क्योंकि उसका रिस्पॉन्स नहीं हो पाएगा, केवल व्हाट्सएप के अंदर मैं आपका ये मैसेज चेक करूँगा। दूसरी चीज़, डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए और कमेंट बॉक्स चेक कीजिए, वहाँ आपको लिंक मिलेंगे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप का। वहाँ आपको अगर बाय द वे इस वीडियो की नोटिफिकेशन ना मिले तो वहाँ लिंक ज़रूर मिल जाएगा इस वीडियो का, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ये जितने भी पेजेस वगैरह आप यहाँ पे देख रहे हैं, होप सो बहुत जल्द मैं वहाँ ये फ़ोटोज़ भी भेज दूंगा ताकि वहाँ से आप इसे पढ़ सकें। तो गाइस वीडियो आपको पसंद आई होगी होप सो, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Well thank you, till next video.